Overthinking एक बहुत ही आम समस्या है। हर पाँच में से एक व्यक्ति इससे पीड़ित है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ओवरथिंकिंग आपके लिए कितनी खतरनाक हो सकती है? कई स्टडीज के अनुसार किसी स्थिति या घटना के बारे में बार-बार सोचना आपके मानसिक विकास को प्रभावित करता है। इसके अलावा कई लोग बातचीत, स्थितियों और परिणामों का अति विश्लेषण करते रहते हैं। ऐसा करना आपके लिए हानिकारक भी हो सकता है। दरअसल ज़्यादा सोचने से दिमाग हमेशा बिजी रहता है। मन के भीतर उस स्थिति से संबंधित विचारों का प्रवाह निरंतर चलता रहता है। नतीजन अधिक सोचने से आपका कॉन्फिडेंस कम होता है और डाउट पैदा होता है। ज़्यादा सोचने से कभी कोई हल नहीं निकलता, इसके विपरीत यह आपके मनोबल को कम करता है और निगेटिविटी को भी बढ़ाता है। ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स बताने जा रहे हैं जिससे आप ओवरथिंकिंग से राहत पा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वो कौन-कौन से उपाय हैं। पहला है, खुद को बिजी रखें। कहते हैं कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है और खाली समय ओवरथिंकिंग बढ़ने का एक प्रमुख कारण है। ऐसे में कोशिश करें कि खुद को किसी न किसी काम में बिजी रखने की। अगर आप घर में अकेले हैं तो कोशिश करें कि खाली वक्त में घर की साफ सफाई कर ले। आप किताबें भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों से बात करना भी बेहतर विकल्प हो सकता है। दूसरा है मेडिटेशन करें। मेडिटेशन अशांत मन को शांत करता है। इससे आपकी बॉडी को रिलैक्स मिलता है। श्वास को कंट्रोल करने से ध्यान केंद्रित करने में मदद मिलती है और जब आप एक बार आपका मन ऐसे विचारों से मुक्त हो जाए तो ज़्यादा ओवरथिंकिंग बंद हो जाती है। मेडिटेशन को दिनचर्या में ज़रूर शामिल करना चाहिए। अगला है, किसी भी चीज़ें को एक्सेप्ट करना सीखें। आप पुरानी गलतियों और फैसलों को नहीं बदल सकते, ना वापस उन पलों में लौट सकते हैं। इसलिए यह स्वीकार कर लेना चाहिए कि वापस जाने का कोई रास्ता नहीं है, इसलिए एक्सेप्ट करना सीखना चाहिए। अगर आप ना चाहते हुए भी बहुत ज़्यादा ओवरथिंकिंग करते हैं तो इससे बचने के लिए इस वीडियो में बताए गए उपायों को ज़रूर फॉलो करें। इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा।